Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही आसान और ज़बरदस्त का नुस्खा लेकर आई हूँ, जिससे आप आसानी से पुराना से पुराना दर्द की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। यदि आप पुराना से पुराना बैक की जो दर्द है, गला गर्दन में जो दर्द होता है, पीठ रीढ़ में दर्द, उन सब चीज़ों से यदि आप परेशान हैं तो आसानी से यह नुस्खा बहुत बहुत ही ज़बरदस्त और इफ़ेक्टिव है और बहुत ही अच्छा वर्क करता है, तो आप दर्द की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। यदि आपका पैरों में दर्द रहता है, यानी कि टांगों में बहुत ज़्यादा, घुटना में दर्द है, पीठ में दर्द है, बैक में जो कमर होता है उस तरीके से आपको वहाँ पे बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, काम करने में काफ़ी परेशानी होती है, यानी कि आप जब भी नीचे झुकते हो काम करने के लिए तो उस समय भी जो दर्द होता है बहुत ज़्यादा हो जाता है, या सोने में या किसी भी टाइम जो दर्द की समस्या है बहुत ज़्यादा ही परेशान करता है। तो उसके लिए मैं आज सभी आप सभी के लिए बहुत बहुत ही आसान और ज़बरदस्त नुस्खा लेकर आई हूँ, जिससे आप आसानी से, यकीन मानिए, आप दर्द की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। आज मैं ऐसा पौधा के बारे में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिससे आप पुराना से पुराना दर्द की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। औषधीय गुणों से भरपूर है यह पौधा। बहुत बहुत ही आसान नुस्खा है, तो आप वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखें। यह पौधा आपको पुराना से पुराना दर्द और कई बीमारियों से छुटकारा दिलाएगा। बहुत ही आसान और ज़बरदस्त का यह पौधा है, जिससे आप आसानी सभी के घर में रहता है यह पौधा, और यह पौधा औषधीय गुणों से भरपूर है। जी हाँ दोस्तों, यह तुलसी का पौधा हमारे हमें कई बीमारियों से छुटकारा दिला सकता है, यदि हम इसका सेवन करने का सही तरीका जान जाए तो। क्योंकि तुलसी का पत्ता जो होता है हमारे सेहत के लिए काफ़ी काफ़ी अच्छा होता है। जहाँ तक कि यह पौधा औषधीय गुणों से भरपूर और आयुर्वेदिक में इसका महत्वपूर्ण स्थान है। तो इस पौधा के यदि आप इस पत्ते के पौधा के पत्ते का आप सेवन करते हैं तो हज़ारों बीमारी से छुटकारा पाया जा सकता है। इतना इतना महत्वपूर्ण है यह तुलसी का पौधा। यदि आप जोड़ों के दर्द से परेशान हैं, बहुत से पुराना से पुराना दर्द है, तो तुलसी के पत्ता का आपको रस लेना है, यानी कि तुलसी के पत्ते ले, उसको अच्छे तरीके से पहले धो ले, क्योंकि बहुत सारे डस्ट लगे रहते हैं पौधे में, पत्ते में। अच्छे अच्छी तरह से साफ़ करने के बाद उसका ग्राइंडिंग जार में या ऐसे भी आप हथेलियों के सहायता से भी उससे आप जूस निकाल लें, और उस एक चम्मच जूस को आप सरसों तेल लें या नारियल तेल भी ले सकते हैं, लेकिन सरसों तेल लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। और उस तेल में आपको दोनों को मिलाकर अच्छी तरीके से गर्म करके और हल्का गुनगुने करके आप जहाँ पर भी दर्द है उस स्थान पे लगाते हैं तो यकीन मानिए आप दिन में दो से तीन बार मसाज करेंगे तीन से चार दिन में ही आपको काफ़ी आराम मिलेगा और दर्द से छुटकारा मिलेगा। इतना इफ़ेक्टिव होता है यह पौधा, जोड़ों को दर्द को जड़ से ख़त्म करने में बहुत बहुत ही अच्छा होता है। यदि आपका गले में खराश है, गले में जलन हो रही है तो तुलसी के पत्तियाँ खाने से बहुत जल्दी आराम होता है। सर्दी खांसी जुकाम को जड़ से ख़त्म करता है यह पौधा, यह पत्ता। इतना इसका मोजर जो होता है, इसका बीज वो भी काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है। यदि आपको गले में खराश हो गई है तो इसे पानी में उबालकर पीने से बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। सिर में दर्द है तो उसमें भी काफ़ी आराम मिलता है। इतना अच्छा होता है यह पौधा, यह पत्ता, तो आप भी एक बार ट्राई कर सकते हैं। यदि आप जोड़ों के दर्द से परेशान हैं तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको काफ़ी आराम मिलेगा। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिएगा ताकि हमारा जो भी न्यू वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिल सके। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें ताकि इसका फ़ायदा और लोगों को भी मिल सके। मिलती हूँ अगले न्यू वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। नमस्कार।